एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अक्लमंद को इशारा और अहमक को फटकारा। कुछ वैसा ही हो रहा है। इस वक्त दुनिया के दो बड़े लीडर बड़ी बुरी तरीके से फंस गए हैं। एक कौन? एक कनाडा के PM अपने जस्टिन ट्रूडो, तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की के अर्दोगन। आपको बता दें, जिस तरीके से जस्टिन ट्रूडो इजराइल के खिलाफ खड़े हुए, इजराइल ने धो दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन जर्मनी पहुंचने वाले हैं और घर बुलाया है, लेकिन घर बुलाने से पहले ही जर्मनी के चांसलर ने कह दिया, बड़ा बेतुका बात है। जानेंगे क्या है मामला, अर्दोगन पर क्यों टूट पड़ा है जर्मनी और तुर्की के लिए सबसे बड़ी मुसीबत क्यों खड़ी हो गई है, वो भी ऐसे समय में जब अरब देश पीछे हो रहे हैं। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या चल रहा है। आपको बता दें, अमेरिका ने इजराइल के अंदर अपने बेस को बढ़ाना क्यों शुरू कर दिया है, क्या कुछ बड़ा खतरा है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आपको बता दें, इजराइल जहां एक तरफ अपने आप को और अपने अस्तित्व को बचाने के लिए हमास को पूरी तरीके से खत्म करने की बात कह रहा है। इजराइल का कहना है कि अगर आज हमने इसे खत्म नहीं किया तो कल ये हमें खत्म कर देगा। और अभी जो लड़ाई कहाँ चल रही है, ये चल रही है अल शिफा अस्पताल। स्क्रीन पर आप मैप में देख सकते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है कि इजराइल का कहना है कि देखो, हम जो मार रहे हैं, हम अंदर घुस के एक टारगेट की तरह मार रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम जहाँ तहाँ गोलियाँ चला रहे हैं, किसी को भी मार रहे हैं, हमास के लड़ाकों को ही निशाना बना रहे हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, हमास के साथ जल्दी ही शांति समझौता हो सकता है, ये भी कहा जा रहा है। इसका मतलब है बंधकों को रिहा करने के लिए हमास तैयार हो सकता है। कहा जा रहा है कि हमास कमजोर पड़ रहा है। इसी सब के बीच में जहां इजराइल का ये कहना है, तो वहीं हमास का क्या कहना है। हमास कह रहा है कि अल शिफा अस्पताल पर जो हमला हुआ है ना, इसके लिए जिम्मेदार कहीं ना कहीं बाइडेन है। ये स्क्रीन पर आप खबर देख सकते हैं। हमास का कहना है कि अल शिफा अस्पताल पर हमले के लिए इजराइल और जो बाइडेन पूरी तरीके से जिम्मेदार हैं। आपको बता दें, अल शिफा पर जो हमला हुआ था उसमें 22 लोगों की मौत भी हो गई है, 1500 के करीब लोग अल शिफा में फंसे हुए हैं। और इजरायली सेना का कहना है, जैसा कि हमने कहा कि हम टारगेट बना बनाकर काम कर रहे हैं। हमास का बयान क्या है? हमास का कहना है कि व्हाइट हाउस और पेंटागन ने झूठा दावा किया कि अल शिफा अस्पताल में हमास के लड़ाके छिपे हुए हैं और इसीलिए इजराइल को कार्रवाई करने के लिए हरी झंडी मिल गई और हरी झंडी मिलने के बाद यहाँ इजराइल कार्रवाई कर रहा है। अब दोनों ही अपनी अपनी बातें कह रहे हैं। इन सब के बीच में एक सैटेलाइट की तस्वीर आई है। स्क्रीन पर इस तस्वीर को देखिए। ये जो है ना, ये एक बेस है, जो बेस किसका है?
ये बेस है अमेरिका का इजराइल के अंदर। पहले यहाँ सिर्फ रडार वगैरह तैनात रहते थे, लेकिन अभी यहाँ पर क्या किया जा रहा है, मेडिकल इमरजेंसी की सुविधाओं को इंस्टॉल किया जा रहा है। मतलब अगर जंग बढ़ा तो फिर इजराइल के अंदर अमेरिका एक्टिव हो जाएगा। और अमेरिका किस तरीके से एक्टिव है, हम ये भूमध्य सागर में देख रहे हैं कि पहले से युद्धपोत खड़े हैं। अब देखिए जिस तरीके से अरब देश अरब देश ने सीधे कह दिया कि भैया हम यहाँ पर रिश्ता नहीं तोड़ने वाले हैं इजराइल के साथ, वो आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, वो पीछे जाने की नहीं सोच रहे हैं। पर यहाँ पर कौन सबसे ज़्यादा फंस गया? सऊदी अरब, यूएई, इन देशों ने साथ जाने की बात कही कि इजराइल के साथ हम पूरे राजनयिक संबंधों को नहीं तोड़ सकते हैं। जब ये जंग शुरू हुआ था तब शुरुआती दिनों में तुर्की ठीक ठाक था, तुर्की बीच में शांति से बातचीत कर रहा था, फिर तुर्की ने सीधे सीधे इजराइल के खिलाफ रुख अपनाना शुरू कर दिया और यहाँ तक एक सभा में कह दिया एक दिन आएगा और हम तुम्हारा दरवाज़ा खटखटा देंगे। बोलते बोलते अर्दोगन बहुत आगे निकल गए। अब क्या सीन हुआ है, तो अब जो सीन हुआ है वो बड़ा ही भयंकर हुआ है। पर अर्दोगन से पहले कनाडा के PM की सुन लीजिए। स्क्रीन पर एक आप ट्वीट देख रहे हैं, दरअसल एक वीडियो है जिस वीडियो में कनाडा के PM ये कह रहे हैं कि देखो युद्ध के भी नियम होते हैं, आप बिना नियमों के युद्ध नहीं लड़ सकते हो। दुनिया देख रही है, बच्चे मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं, इजराइल को भी ये चीज़ समझना चाहिए। हम इजराइल से रिक्वेस्ट कर रहे हैं। मतलब यहाँ पर आपको थोड़ा पाला बदलता हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पर कनाडा के PM अपना पाला बदलते हुए दिख रहे हैं। अब ये बदलाव हुआ कैसे, तो आपको बता दें, हालांकि हाल फिलहाल में ये एक मस्जिद गए थे और उस मस्जिद में बड़ी बेइज्जती हुई थी क्योंकि लोगों ने इन्हें बोलने नहीं दिया था, इजराइल समर्थक होने का आरोप लगाकर वहां से भागने पर मजबूर कर दिया था। तो कनाडा के PM को शायद ये समझ में आ रहा हो कि हिंदू के वोट तो गए जो यहाँ पर बड़ी संख्या में है, सिख के वोटों में भी डिवाइड हो गया है, चीज़ें बट गई है, अब रहे सहे मुस्लिम वो भी मुझे इजराइल समर्थक समझ के वोट नहीं देंगे, कहीं मेरे लिए कोई समस्या ना हो जाए। कनाडा ने ये सोचकर इस तरीके का बयान दे दिया और हो सकता है कि और भी कई वजहें हो, क्योंकि ये भी सच है कि कनाडा के PM ही नहीं, फ्रांस ने भी इजराइल को लेकर ये बात कही थी कि आप कंट्रोल करो चीज़ों को। और वहीं दूसरी तरफ ब्राज़ील के लूला ने भी इजराइल को थोड़ा कहा कि चिंताजनक है। तो ऐसे में कुछ न कुछ ये भी देखने को मिल रहा है कि पश्चिमी देशों के बीच में भी इजराइल के आक्रामक व्यवहार को लेकर कुछ चीज़ें चल रही हैं। पर यहाँ नेतन्याहू ने जवाब दिया और नेतन्याहू ने कहा कि वो लोग आए, उन लोगों ने यहाँ पर नरसंहार किया, हम तो सिर्फ बचने की कोशिश कर रहे हैं और भविष्य में ऐसा न हो उसकी कोशिश कर रहे हैं, इसलिए हमारा साथ दो, हमारे लिए आलोचना मत करो। जहां एक तरफ नेतन्याहू ये सारा कुछ जवाब दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ एक यूरोपीय देश दिखा इजराइल के साथ एकदम कंधे से कंधा जोड़े हुए। 2020 के बाद अर्दोगन जा रहे हैं जर्मनी और जर्मनी में ये मुलाकात करेंगे। जर्मनी में मुलाकात करने से पहले ही इजराइल के लिए इन्होंने एक बयान दिया और बयान में कहा कि फांसीवादी बन चुका है इजराइल, लोकतंत्र खत्म हो चुका है। जिसके जवाब में जर्मनी के चांसलर ने कहा कि उन्होंने जो कहा वो बेतुका है, मतलब किसी काम का नहीं है वो बात। इजराइल लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश की तरह चल रहा है। हालांकि आपको बता दें, इसके बावजूद अर्दोगन जर्मनी जाएंगे और मुलाकात करेंगे। पर ऐसा कहा जाता है कि जिस तरफ हवा बहे उसी तरफ चलना चाहिए। इस वक्त अर्दोगन अकेले पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। सऊदी अरब के देश, भारत, अमेरिका, बहुत सारे ऐसे देश हैं जो इस वक्त डेवलपमेंट की तरफ बढ़ना चाहते हैं और हमास के खिलाफ कहीं ना कहीं उनके मन में भी है कि जो हमास ने किया वो गलत है। ऐसे में सपोर्ट इस वक्त ज़्यादातर इजराइल को जा रहा है और इजराइल हर हाल में हमास को ख़त्म करना है, इसी प्लान के तहत चल भी रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, इन्वेस्टिंग डॉट कॉम की ये आर्टिकल है। इजराइल और हमास एक इनिशियल एग्रीमेंट की तरफ पहुंच रहे हैं। ऐसे में बताया जा रहा है कि हो सकता है मानवीय तौर पर बंधकों की रिहाई हो सके और चीज़ें फिर ठीक हो सके। पर जो भी है, ये इजराइल को जल्द से जल्द ख़त्म करना होगा, नहीं तो धीरे धीरे आक्रोश बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।